पर लिखा जीवन की आत्मा की वैस्ता, जब हम यह कहते हैं कि जीवन को ने साफ प्रभु येश्व मसी है, अब ध्यान दीजेगा जीवन प्रभु येश्व मसी है, तो प्रभु येश्व मसी खतम हो गया, बुद्धी की वैस्ता है, क्या बुद्धी की वैस्ता खतम हो गई अगर बुद्धी की वैस्ता खतम होगी तो समझो हमा किसी भी मनुष के पास बुद्धी में है अब सारे मनुष जो हैं बुद्धी ही इन घूम रहें प्रभु येशु मसी के मदुनाम में आप सबको जय मसी की प्रभु आप सबको बताय से आशिश दे आमीन हम बात कर रहे हैं परकाशिद वाकिय के पुस्तक के बारे में परकाशिद वाकिय के इस संक्ला में आप सबका सौगत है परकाशिद वाकिय के साथ खंडे जिसमें से हम दूसरे खंड की बात कर रहे हैं साथ कलीसियों के नाम पत्द हम सीख रहे हैं परकाशितवा के एक अद है उसके दस्वें पत के बारे में जिया हम दस्वें पत के बारे में पहले हम इस पत को पढ़ लेते हैं यह लिखा है मैं प्रभू के दिन आत्मा में आ गया और अपने पीछे तुर्णी का साब बड़ा शब्द ये कहते सुना है जिया हम बात कर रहे हैं प्रभू के दिन के बारे में और प्रभू के दिन के बारे में हमने साथ जो है भाग तैयार करे हैं और वो साथ भाग किस परकार से है पहला भाग है प्रभू का दिन कौन सा है दूसरा है क्या विवस्था खतम हो गई तीसरा है विवस्था कितनी है चौता है परमेश्व की विवस्था कौन सी है पांचवा है दस आग्याओं की विशेष्था छटा है दो आग्याएं परमेश्व की विवस्था का अधार हैं साथमा है चौथी आग्या की विशेश्टा ठीक है ये साथ जो भाग है प्रभु के दिन के विशे में हमने बनाए हैं और जिसमें से हम दो भागों के बारे में बात कर चुके हैं प्रभु का दिन कौन सा है और दूसरा क्या विवस्था खतम हो गई आज हम सीखेंगे विवस्था कितनी है चिया आज हम सीखेंगे कि विवस्था जो है कितनी है अगर आप पत्ति से लेकर परकाशित वाकिय तक की पुस्तक को पढ़ेंगे पुराने नियम को भी और नए नियम को भी आप पढ़ेंगे, तो वहाँ पर दो वेवस्थाओं के बारे में बहुत चर्चा है, एक है परमेश्व की वेवस्था और एक है मूसा की वेवस्था के बारे में, इन दो वेवस्थाओं के बारे में बहुत है, परंतु हम सीखेंग आज के इस संदेश में हम सीखेंगे कि विवस्थाइं कितनी हैं और कौन-कौन सी विवस्थाइं खतम हो चुकी हैं। जी हां, हम परमेश्व के वचिन में पढ़ेंगे, जब परमेश्व की व्यस्था के बारे में पढ़ेंगे, तो नए नियम से मैं बताना चाहता हूँ, खास हो से बहुत से लोग नए नियम से जानने के कोशिश करते हैं, रोमियो 7, उसका 22 पद और 25 पद, और मुसा की व्यस्था के बारे में पढ़ेंगे, तो पहला कुरंतियो 9 और एब्रैनियो 10-28 को, अब हम पढ़ेंगे कि व्यस्थाएं कितनी हैं, पहले हम इसको गिल लेंगे, मैं रिफ्रेंस नहीं पढ़ूँगा, बस व्यस्था का जो ना विति की पुस्तक 5 अध्याय, उसके 29 पद में लिखा है जलन की व्यस्था, देखें महाँ पर जलन की व्यस्था है, परमेश्वन ने दिया है, यहूशू 8 अध्याय, उसके 34 पद में लिखा है, यहाँ पर दो परकार की व्यस्था, पहली आशिश की व्यस्था, और दूसर और 25 जैसा हम उपर पढ़ चुके हैं परमेश्व की विवस्था के बारे में वर्णन दिया गया है अब देखें आम विवस्था के बारे में बात कर रहे हैं मैं आपको बता रहा हूं और इसलिए रिफ्रेंस भी दे रहा हूं रोमियो साथ और 23 में क्या लिखता है पॉलूस क की विवस्था देखें अपॉलूस कह रहा है कि बुद्धी की विवस्था और पाप की विवस्था रोमियो आठ और उसके दो पद में क्या लिखा हूँ है यहां पर भी कई तीन प्रकार की विवस्थाओं का वर्णन है जीवन के आत्मा की विवस्था पाप की विवस्था मिर्त्यु की विवेस्था रोमियो 9 और उसके 31 पद में लिखा धरम की विवेस्था ठीक है पहला कुरंतियो 9-9 में लिखा है मूसा की विवेस्था और एबरेनियो 10-28 में भी जो हम पहले आपको बता चुके हैं एबरेनियो 7-16 में लिखा है शरीरिक आग्या की विवेस्था ठीक है याकुब 2-8 में लिखा है राज विवेस्था ठीक है हम राज विवेस्था को पूरी करते हैं कैसे ठीक है फिर याकुब 2 में एक और विवेस्था दी है सोतंतरता की विवेस्था अब यहां पर है कई जब मैंने इन पदों को आपको बताया था तो इन पदों में कई बार दो दो बार जो है बहुत से विवस्थाओं का नाम दिया गया है पर उन्तों यहां लगबग जो है 15 परकार की जो विवस्थाओं है 15 परकार की विवस्थाओं है अब हम यह कहते हैं कि कह रहा है और मैं आपको reference दिये हैं इसलिए Bible से आपको पद दिये हैं आप उन पदों में पढ़ सकते हैं जिनका वर्लन क्या गया है अब कौन सी विवस्थाइं जो है वो खतम हो चुकी है और कौन सी विवस्थाइं खतम नहीं हुई है पहले हम देखेंगे कि कौन सी विवस् तुम एक दूसरे से चिरो नहीं ये विवस्थाइं खतम हो चुकी है परमेश्व कह रहा है अब प्रभु येश्व मसी ने ये खतम कर दिया है कि हमें जलना नहीं है इसलिए तो वो क्यों नहीं जलना आप देखें जिन्हों ने उसे कुरूश पर चड़ाया जिन्हों ने वो उसको हाथ-पैरों में कीले ठोकी जिन्हों ने उसके मुँपे थोका जो उसका मजाग बना रहे हैं जो उसकाEntवाशा बना रहे हैं वो उनसे जलन नहीं रखाना बलकि क्या कह रहा है ए प्रभु इने चहमा कर क्योंकि ये नहीं जानते क्या कर रहा है हमें भी और येश शुआ आठ 34 शाप की वैस्ता यानि शाप की वैस्ता क्या है कि जितने प्रकार का श्राप था हमारे उपपर वो श्राप सब प्रव येशु मसीने अपने उपड़ ले लिया और हमें श्राप से मुप्त कर दिया है अब हम साफ से स्वतंतर हो चुके हैं तो इसलिए अब हम श श्राप को येशु मसीने ले लिया तो श्राप की वैस्ता जो है वो खतम हो चुकी है फिर है रोमियो आठ और दो पद यहां पर लिखा है पाप की वैस्ता और मिर्त्यू की वैस्ता दो परकार की वैस्ता है पाप की वैस्ता और मिर्त्यू की देखिए ये दोने में जो वै आत्वाइक द्सक्राइब दित्तृब करें पने । जाता यह पाप की संतान यहां प्रमेश्व का मेमना do संसार के पापों को उठाए लिए जाता है उसने अपने संसार के सारे जितने भी मनुश्य है सब के पापों को उठा कर क्या करा अपने पीट के पीछे क्रूस के पीछे जो है वो फेग दिया है यानि हमें पाप की वैस्था क्या है खतम हो गए कि पाप की वैस्ता क्या थी? उसका कानून क्या था? अरे ऐसे चोरी करना रात में चोरी करो, कोई देखना ले, सुनसान इलाका हो, उसको लूट लो, पकड़ लो, ये कानून होते हैं इसके, ऐसी बहुत सी चे, मिर्त्यू की वैस्ता, अब मिर्त्यू की वैस्ता पॉलूस भी कहता ना जब आप पहला कुरंतियों 15 अध्या उसका 54-55 पढ़ेंगे तो वहां लिका है मिर्त्यू तेरी जय कहां रही वो मिर्त्यू कौन सी मिर्त्यू को जो मिर्त्यू आदन की बातिका में आदम के जीवन में परवेश कर चुकी थी और आदम के द्वारा सारे मनुश्यों में फैल गई थी उस मिर्त्यू को येशू मसी ने अपने उपर लेकर हमेशा के लिए खतम कर दिया यानि मिर्त्यू की वैस्था क्या हो गई खतम हो गई अब मिर्त्यू की कोई value नहीं रही है तो यह जो व्यवस्था है जो मैं आपको बता रहूं यह खतम हो च 19 से 21 पत तक पढ़ेंगे तो वहाँ पर कई परकार के पाप हैं शरीर के काम गिनाए गए हैं वैविचार, चोरी, जलन, हिर्शा, किर्णा, लोब ये वो सारी चीजे जो हैं उसमें बताई गई हैं ये सारे काम जो शरीरी विवस्था के अनुसार थे और हम खुशी-खुशी कहते हैं हाँ, येशु मसी ने ये पाँच परकार की विवस्थाएं खतम कर दी हैं अब इनका हमारे जीवन से कोई लेना देना नहीं है और अगर लेना देना है और ये विवस्थाएं हमारे जीवन में दिखाई देती हैं तो इसका मतलब हमने प्रभुयेश्य मसी के क्रूज को व्यर्थ ठरा दिया क्योंकि पॉलूस पहला कुरंतियों एक अध्य है उसके अथर्मे वत्पद में क्या कहता है कि क्रूज की कथा नाश होने वालों के लिए व्यर्थ है परन्तु हमारे प्रवियेशु मसी में क्या है सामर्थ है उसकी सामर्थ है परमेश्व का वचन कहता है तो कुरूज की कथा को हमने व्यत ठरा दिया अगर ये पांच परकार की वेवस्थाओं में हम बंदे हुए हैं या दिखाई दे रही हैं आप ये तो देखे कि वेवस्थ और ये खतम नहीं हुई है उसके बारे में हम बात करेंगे सबसे पहली बात करेंगे पर मेश्व की विवस्था देखे रूमियोग creator 6 बाईस और 5ck 55 हमने परिमेश्व की विवास्था ये पर में शूकिष की विवास्था में हैं इसको हम आभी और आगे आने function में यहोदियों लोग उसका पालन करते हैं, मगर मुसा की विवस्था में क्या चीज़े खतम होई थी, हमने बात करी थी, पिछले संदेश में बात करा था, कि मुसा की विवस्था में प्रभु येश्व मसी ने जो विधियां थी, विधियों में जो बलिदान हुआ करते थे, वो खतम हो गई, वो विधियां खतम हो गई, प्रभु येश्व मसी ने उन विवस्था को जिसमें बलिदान हुआ करते थे, येश्व मसी के बलिदान के बाद वो सारी चीज़े खतम हो गई है, यह जो चीज है और यह जो अब कर रहे हैं चाहे यहुदी हो चाहे इस्रेली हो चाहे कोई भी व्यक्ति क्यों ना हो अगर वो बरीदान कर रहा है तो वो गलत कर रहा है क्योंकि वो खतम हो चुका है और फिर है यहुशू आठ अधिया उसके 34 पद में आशिश की विवस्था जो है वो खतम नहीं होई है देखे आशिश की विवस्था जो है वो खतम नहीं होई है मगर ध्यान दीजेगा कि यह आशिश है कहां यह आशिश किन-किन बातों में हैं इसको ढूंडे जरा क्योंकि परमेश्व की आशिशे कभी खतम नहीं होती है परमेश्व की आशिश ज परमेश्व की आशिशे नहीं होती है ये तो अनजातियों के पास भी है और वो हमसे ज़्यादा हैं उनके पास तो हम ये समझें कि परमेश्व की आशिश है उनके पास अगर आप धंदौलत को परमेश्व की आशिश समझते हैं तो ये गलत है परमेश्व की आशिश है परमेश्व की आत्मा जो हमें मिलती है मुद्धी, समझ, शांती और उसका धहरे और परमेश्व की सुरक्षा, परमेश्व की रक्षा, परमेश्व का न्याएं जो हमारे जिवन ये है परमेश्व की आशिश है जो हमें प्राप्त होती है पर्मिश्वर हमें तयार करता है अपने राज के लिए यह पर्मिश्व की आशिश्या है यह संसार की धंडौलत के साथ इस संसार की धंडौलत भी और धन्वान भी सब नश्च हो जाएंगे यह ध्यान रखेगा फिर रोमियो 53 और उसके 87 पत में लिखा है विश्वास की विवस्था अब ये जो है विश्वास की विवस्था जो है वो क्या खतम होगी अब यहाँ पर एक और है कर्मों की विवस्था यहां दो विवस्था विश्वास की विवस्था और कर्मों की विवस्था अब मुझे बताईए क्या विश्वास की विवस्था ख किने क्याल से महें इसी में निकल जाएगा मैं इसलिए आपको वह चीजे बहुत रिये चीजे बता रहा हूं जिसको आप समझने की कोशिश करें कि वयवेस्ता किदम produce 수 एक चीज़ की विवस्ता है, चाहे आपके रोड पे चल रहे हों, चाहे हवाईजाद में चल रहे हों, चाहे ट्रेन में चल रहे हों, चाहे बस में, चाहे साइकल से चल रहे हों, चाहे कुछ भी कारे कर रहे हों, इंदेश में जहां पर भी रह रहे हैं, हर एक चीज़ की विश्वास की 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 विश्वास के प्रभुईर ने कौन-कौन से कानुन बनाए कौन-कौन से नियम बनाए है यह नहीं पता मगर कहते हैं बस विश्वास कतम होगे विश्वास कतम होने का मतल चाहता हूं सबोव अबदेशक 9 का 10 है जो काम तुझे मिले उसे अपने शक्ति भर करना क्योंकि अदलोप में जहां तु जाने वाला है ना काम ना युक्ति ज्ञान और ना बुद्धी है अब एक बात बताईये कि जो काम हमें मिले हैं अब जो काम हमें मिले हैं कौन से काम मिले हैं अब यहां करमों की विवस्था है है हमें करम करने हैं हमें काम करने हैं अब जो काम हमें मिले हैं वो हमें जो है अपने शक्ति भर पूरे करना है क्योंकि अदलोग में जाम जाने वाले यह सब चीजे नहीं है हमें इसी से ये शद्ध सुना लिख जो मिर्तक प्रभु में मरते हैं वे अपसे धन हैं आत्मा कहता है हाँ क्योंकि वे अपने सारे परिश्यम से विश्याम पाएंगे और उनके कारे उनके साथ हो लेते हैं देखिए हर एक परमेश्वा का वचन भी कहता है ना परकाश्यद्वा के 20 दाता है अब यहां क्या लिखका हुआ है रोमियो साथ और उसका 23 बुद्धी की विवेस्था अब बुद्धी की विवेस्था क्या है अब हमें बुद्धी की विवेस्था है क्या बुद्धी की विवेस्था खतम हो गई अगर बुद्धी की विवेस्था खतम हो गई तो रामद जो है दो कि दो पल मी लिखा है क्षिए Beland इसके आत्मा अब यहां पर लिखा जीवन की आत्मा आत्मा की विष्टा क्या है जीवन का सबसे पहले यह जाने के जीवन कौन एलिЖलकर के मदधलकी जीवन को ने सब प्रभु ये शूमसी हैijk द्यान दीजेगा जीवन प्रभुयेश्य मसी है तो प्रभुयेश्य मसी खतम हो गया या प्रभुयेश्य मसी रहा नहीं अरे भाया प्रभुयेश्य मसी आज भी है जीवन की विस्ता का नियम आज भी है प्रभुयेश्य मसी के नियम और आज भी इस दुनिया में चलते हैं व बहुत से लोग, बिना सोचे समझे हम पढ़ने लगते हैं, बिना सोचे समझे हम परमेश्व के वचन को explain कर लेते हैं, बिना सोचे समझे पहले उसके बारे में झान दीजिए, study कीजिए, परमेश्व का वचन क्या कहता है, परमेश्व ने हारे को बुद्धी दिये, और जब पिछले संदेशों में कहा था, कि साब हमने PhD करी है, हमने तो Bible को पांच भार पढ़ लिया है, दस भार पढ़ लिया है, हमने पचास भार पढ़ लिया है, हमने तो theology करी है. अरे भाईयात, आपने theology करी हो, या PhD करी हो, अगर आप यह कह रहे हैं, कि आपने कोई भी बाइबल के अंदर थेलोजी नहीं करी, पेज़ी नहीं करी, अगर पेज़ी करी होती, तो ये बाते नहीं करते, कि ये चीज़े खतम हो चुकी है, इस चीज़ को सीखे, जरा जाने परमेशा का वचन क्या कहता है, फिर कहता है, रोमियों 9 के 31 में धरम की वे कहता है, संसारिक वस्तु को पाने के लिए नहीं कहता है, संसारिक वस्तु की खोच करने के लिए नहीं कहता है, कहता है, उसके धरम और उसके राज की खोच करो, उसके धरम उसके राज की खोच करो, उसके धरम उसके राज की खोच करो, उसके धरम उसके राज की खोच करो, आज में हम जाने वाले हैं परमेश्व के राज क्या जो है हम किस देश में रहते हैं हम भारत देश में रहते हैं भारत देश के कानून हमें पता होना चाहिए कि उसका कानून का उलंगन करने से हमें क्या सजा हो सकती है अब अगर हम किसी दूसरे देश में जा रहे हैं अमरीक परमेश्व के राज के कानून नहीं पता है, कि वहाँ पर करना क्या है, वहाँ पर होगा क्या, अब बस परमेश्व के राज में जा रहें, पहले तो त्यारी कर लीजिए, परमेश्व के राज में जाने से पहले, पहला कानून है, उसकी त्यारी करना, अपनी त्यारी करना है हम अपने आपको तैयार करें परमेश्व के राज में जाने के लिए और उसके राज और उसके धरम की खोच करें पहरे उसको प्राप करें फिर याकुब दो के बारत में स्वतंतरता की वेवस्था अब प्रभुयेश्व मसी ने हमारे उपर कोई बोज नहीं डाला है कोई बंधन नहीं डाला है हमें स्वतंतर किया है हर बात में कि हम स्वतंतर हैं हम चुनाओ भी करें प्रभुयेश्व मसी का भी अगर हम चुनाओ करें पांच देर उसका पहला पत पढ़ूँगा फिर तेरमा पत पढ़ूँगा यहां लिखा है मसी ने स्वतंतरता के लिए हमें स्वतंतर किया है अता इसी में इस्तिर रहो और दास्तों के जुव में फिर ना जुतों देखे यहां क्या लिखा है मसी ने हमें स्वतंतरता के उससे, फिर क्या कहता है तेरमय पद में इसी के, हे भाईयो, तुम स्वतंत्र होने के लिए बुलाए गए हो, परंतु ऐसा ना हो, कि ये स्वतंत्रता शरीरी कामों के लिए अफसर बने, वरन प्रेम से एक दूसरे के दास बनो, निकिया है, हम स्वतंत्र होने के लिए बुला के लिए दास होने का मातबब यूद दुसरे की सहले एक दूसरे को समझें परमेश्व का वचन जो कैता है और यह शरीरिक काम पता ही है कि क्या कहता है फिर परमेश्व का वचन क्या कैता है विभarsi गरनियो 7-16 शरीरिक आज्या की विवस्था खतम हो गई है देखिए यहाँ पर अभी हमने पढ़ा ना शरीरिक आज्या की विवस्था यह प्रभू ये शुमसी ने खतम कर दी है परमेश्य कावचन कहता है ऐसा कौन व्यक्ति है जो किस विवस्था का पालन करता है अगर आप वेवस्था का पालन नहीं कर रहे हैं जो वेवस्था हैं तो इसका मतलब हम परमेश्व की आगया का परमेश्व के कानून का उलहनन कर रहे हैं मजाग बना रहे हैं जिन वेवस्था को येश्व मसी ने खतम कर दिया वो हमारे जीवन में दिखाई नहीं देनी चाह आईए मेरे प्यारे भाहियों हम परमिश्व की जो विवस्था खतम नहीं है उनका पालन करें और जो खतम हो चुकी है उनको अपने जीवन में कोई इस्थान ना दें इस वचन के दोरा प्रभू हम सब को आशिश दें आमें